अनन्त अपानी राधिका मर्चंट की बारा जुलाई को बड़े ही धूम धाम से शादी हुई दोनों की प्री वेडिंग्स फंक्शन से लेकर रेसेप्शन पार्टी तक बॉलिवुड से लेकर हॉलिवुड चेलिबरेटीज ने खुब धमाल मचाया कपल मुंबाई के जियो वर्ल सेंटर में शादी के बंदर में बंधा था शादी के बाद कई रिपोर्ट्स में दावा किया गया कि अनन्त और आधिका अपने पोस्ट वेडिंग सेलिबरेशन के लिए लंडन जाएंगे हाल ही में खबरे आई के अमबानी कपल लंडन के होटेल स्टेक पार्क में पोस्ट वेडिंग सेलिबरेशन होस्ट करेगा लेकिन अब ये खबरे जूटी साबित हुई है क्योंकि होटेल ने खुद इसे खारिच कर दिया है रिपोर्ट्स के मुताबिक अनन्दामबानी और आदिका मर्चन का पोस्ट वेडिंग सेलिबरेशन बकिंगम शायर के स्टोक पार्क लग्जुरी होटेल और गोल्फिंग एस्टेट में होस्ट किया जाएगा ऐसे में स्टोक पार्क ने अपने इंस्टाग्राम पर एक उफिशल स्टेट्मेंट जारी किया है और कनफर्म किया है कि यह खबरे गलत है होटेल की तरफ से स्टेटमेंट में आया कि स्टोक पार्क में हम आमतौर पर प्राइवेट मामलों पर कॉमेंट नहीं करते हैं लेकिन हाल ही कि मीडिया आठकलों की वज़े से और सतीकता के हित में हमें साफ करना चाहेंगे कि इस समर में estate में किसी wedding celebration की planning नहीं है हमेशा की तरह हम एक world class hotel और golf course के रूप में estate के लिए अपने future के नजरिये के लिए committed है और इसे अपने stakeholders और local community के साथ काम करना जारी रखेंगे यानि की लंडन में फिलहाल कोई wedding reception नहीं है आपको बता दे अनन्द अमबानी और अधिका merchant की शादी से पहले दो pre-wedding function हुए थे आपको बता दे अनन्द अमबानी और अधिका merchant की शादी काफी जादा grand रही थी इस शादी के कई सारे photos और videos social media पर viral हुए थे फिलहाल इस video में इतना ही bollywood.tv से जुड़ी हर update के लिए देखते रही है फिल्मी बीच अगर आप हमारा ये वीडियो फेस्बुक में देख रहे हैं तो प्लीज हमें follow करें